जय मसीह की प्रियो, प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आपका स्वागत है। प्रभु आपको बड़ी आशीष और बरकत दे। हम देखेंगे परमेश्वर का वचन। परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के द्वारा अपने सारे शत्रुओं को, जिनमें शैतान भी सम्मिलित है, सदा के लिए पूर्ण रूप से पराजित करेगा और सब, और जब यह विजय पूर्ण हो जाएगा तो वह अपने विश्वास योग्य लोगों को नया आकाश और नई पृथ्वी की आशीषों से परिपूर्ण करेगा। जैसा कि लिखा है परमेश्वर का वचन चार अध्याय के ग्यारह पद में, हे हमारे प्रभु और परमेश्वर, तू ही महिमा और आदर और सामर्थ्य के योग्य है, क्योंकि तू ही ने सब वस्तुएँ सृजी और वे तेरी ही इच्छा से थीं और सृजी गई हैं। हालेलुया। क्योंकि यह सच है मेरे प्रियो, मेरे भाइयों और बहनों, क्योंकि परमेश्वर ही है जिस जिसने सब कुछ बनाया, जिसने सब कुछ सिरजा और सब पर वो अधिकार रखता है, क्योंकि वही सारी सृष्टि का मालिक और सारी कायनात का बादशाह है। हम देखेंगे परमेश्वर का वचन प्रकाशित वाक्य सात अध्याय के बारह पद में जैसा लिखा है, हमारे परमेश्वर की स्तुति और महिमा और ज्ञान और धन्यवाद और आदर और सामर्थ्य और शक्ति युगानुयुग बनी रहे। आमीन। मेरे प्रियो, सच में परमेश्वर की महिमा युगानुयुग होती रहे। जब तक हम जिंदा रहें तब तक अपने परमेश्वर की महिमा करते रहें, क्योंकि वो कहता है, मैं उनमें वास करूँगा और उनमें चला फिरा करूँगा। वो हमारा परमेश्वर है और हम उसके लोग हैं। वो हमारा पिता है और हम उसके बेटे और बेटियाँ हैं। मेरे प्रियो, परमेश्वर ने हमसे इतना प्रेम किया कि उसने हमारे लिए अपने इकलौते बेटे खुदाबंद यीशु मसीह को इस जगत में भेजा, जो हमारे लिए कोड़े खाए, हमारे लिए दुख सहा, हमारे लिए अपना खून बहाया, जिसने हमारे लिए मृत्यु सह ली। वही हमारा उद्धारकर्ता और हमारा मुक्तिदाता परमेश्वर है, जिसने कहा है कि आओ हम आपस में वाद विवाद करें, तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हों तो भी हिम से उजले हो जाएँगे। मेरे प्रिय, उसने हमारे पापों को अपने पीठ के पीछे फेंक दिया है और उन्हें दोबारा स्मरण करना भी नहीं चाहता। लेकिन जब हम गुनाह के काम करते हैं तब प्रभु हमारी ओर अपनी पीठ कर लेता है और तब जो उसने हमारे पापों को अपने पीठ के पीछे फेंका होता है वो उसके सामने आ जाते हैं। तो मेरे प्रियो, हम ऐसा कोई काम ना करें कि खुदा को हमें देखकर शोकित होना पड़े और वो हमको छोड़ दे या हमारी ओर पीठ कर ले। मेरे प्रियो, हम परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य रहें, वफादार रहें, उस पर भरोसा करें और जैसा वो चाहता है कि हम पवित्र बने, क्योंकि वो पवित्र है। जैसा कि लिखा है, पवित्र बनो क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला पवित्र है। वो परमेश्वर जो सारी सृष्टि का मालिक है, सारे कायनात का बादशाह है, जिसने हमारे लिए अपने आप को क्रूस पे बलिदान कर दिया, उसी परमेश्वर की महिमा हम हमारे जीवन भर युगानुयुग करते रहें। हमारे पीढ़ियों से, बच्चों से, वंशों से उसकी महिमा हो। आमीन। प्रेज द लॉर्ड. प्रभु की स्तुति हो।
तूने बचाया है, तूने संभाला है, तूने बचाया है, तूने संभाला है। तेरे फजल से यीशु उजाला उजाला है। अंधेरी राहों में साथ मेरे तू रहा, दुख और कष्ट मेरे तूने हंस के सहा। तेरे हाथों में यीशु शिफा का खजाना है। तूने बचाया है, तूने संभाला है।